हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो ये है ना उस मंडे का व्लॉग है और यहाँ सुबह है ना इतने अच्छे चिड़िया वगैरह आ जाती है। अभी तो कबूतर भी आने लगा है और अभी दो तोते और एक गिलहरी को तो डेली वेट रहती है कि कब हम लोग इनको कुछ खाने को डालें और कब, अब कबूतर है ना उनको खाने नहीं देता है। कहाँ का है पता नहीं, लेकिन है ना आता है उनको उड़ा देता है। और आज दो तोते भी आए थे। तो ये मैंने नहीं बनाया, ये सिद्धार्थ जी ने बनाया था वीडियो क्योंकि मैं है ना कस्टमर आए थे तो पार्लर वाले रूम में थी। तो अभी देखा तो मैंने कहा चलो इसमें है ना मैं ये कर लेती हूँ और फिर उड़ गए, शायद वो पास में गए एकदम से तो। और गिलहरी तो बिल्कुल हमारी जैसे कि ऐसा लगता है कि हमारे घर में ही हम लोगों ने उनको आ, मतलब ले रखा है। तो ये जो फिर एकदम मैं आपको शाम को मिलती हूँ और वेदर इतना मतलब बादल जैसा हो गया था। तो यहाँ पे मैं है ना
My channel Nanda allrounder. तो अभी शाम के सात बज चुके हैं और यहाँ पे जो तैयारी दिख रही है ये है पाव भाजी बनाने की। इसके लिए मैंने क्या लिए, गाजर, शिमला मिर्च, गोभी और बीटरूट, ये कलर के लिए बीटरूट लिए हैं और आलू और गोभी और मटर। तो ये ये सब डाल दूँगी। और मैंने अभी पाव भाजी मसाला मंगाया है। और आज वेदर बहुत है ना मतलब बिल्कुल बारिश जैसा वेदर है, तो यहाँ पे सेक रहे, उतनी ठंडी कम है लेकिन फिर भी ठंड बढ़ती है, तो यहाँ पे सेक रहे थोड़ा सा। तो ये काट पीट कर लेंगे और फिर मैं आपको।
तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है और मैं है ना ठंड है ना तो ये बैठ के मैं सोची कि पहले pav bhaji है ना ये मतलब उबाल लूँ कुकर में। तो यहाँ पे ऑयल और जीरा और डाल दिया है और यहाँ पे पाव भाजी मसाला भी डाल दूँगी। और मटर फूल गोभी जितनी भी मैंने सब्जियाँ काटी है ना, मटर फूल गोभी आलू, जो जो दिखाई आपको वो सब मैं है ना इसमें डाल के फिर इसमें पानी डाल के इसको होने दूँगी। और बीट से क्या हो, बीट से इतना कलर आया था और इतना टेस्टी सच में। मैं तो वॉइस और अभी कर रही हूँ लेकिन खा खाया तो रात को ही था। तो बच्चों को मतलब इतनी पसंद आई कि अभी सुबह भी वही टिफ़िन पे वो ले गए थे। अभी मैं वॉइस और दूसरे दिन कर रही हूँ। तो यहाँ पे आलू भी डाल दी, मटर भी डाल दी, बिल्कुल जैसे रेस्टोरेंट में या फिर स्ट्रीट में, स्ट्रीट जहाँ अपन घूमने जाते हैं वहाँ पे जो मिलता है उस टाइप का ही बन गया था। और यहाँ पे शिमला मिर्च भी मैंने डाल दी, टोमेटो भी डाल दी, फिर मैंने शिमला मिर्च थोड़ा सा रख भी दिया था आ, मतलब वो बघारने के लिए। तो ये देखिए बन गई है और सीटी थोड़ी सी मतलब इसमें मैंने सीटी कम लग गई थी तो मैं इसको है ना ज़्यादा प्रेशर से अभी दबा रही हूँ। अभी तो ऐसे दिख रहे, फिर बाद में ना आपको कुछ भी समझ में नहीं आया, मतलब कुछ भी समझ में नहीं दिखा ही नहीं बच्चों घर को, बच्चों को कि आ, क्या क्या इसमें मिक्स किया करके। और पाव भी इतने अच्छे थे, पाव तो बहुत ही अच्छे ले आया था टिंकल। और यहाँ पे मैं ना अच्छे मेसर से, मेरा मेसर नहीं, मैं उस दिन मेले में गई लेकिन लेकिन तो यहाँ पे मैं ना फिर जो फ्राई करने की ये कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया और ये बटर ले आया था तो अमूल बटर ले आया बटर ले आया था। तो ये अमूल अमूल बटर है ना, वो बड़ा था तो पचास रुपये का ले आए थे। तो ये अब मैं इसमें अच्छा खासा क्यूब्स डाल दूँगी और इसमें फिर छोटे छोटे ओनियन शिमला मिर्च, टोमेटो, pav bhaji मसाला, अदरक लहसुन मैंने है ना ग्लास में मतलब कूट लिया था। तो ये ग्लास से मैं है ना इसको pav bhaji को बारीक की थी। तो ये देखिए तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ, प्याज भी छोटे छोटे डाल दी हूँ और इतनी टेस्ट बनी थी। और इसके बाद ये पकने के बाद pav bhaji मसाला, मैंने इसमें pav bhaji मसाला दो पैकेट यूज़ किए थे। एक पैकेट मैंने जब बगा, जब उसको उबा से उबाला था तब दिया था और अभी इसमें भी एक डाल दूँगी। और बीट रूट मैंने पहले बघार दिया था मतलब उसी में पक गए और गाजर भी डाले थे, उससे इतना स्वाद आ गया था, बहुत ही टेस्टी। तो इस सीज़न में मैंने आ, मतलब इस मौसम में आ, और साल के आखिरी आखिरी जाते जाते ये pav bhaji पे फ़र्स्ट टाइम खाए हैं इस साल में। आ, हर साल हम एक दो बार ही बनाते हैं, जब मतलब मटर का सीज़न आता है तभी मैं बनाती हूँ। तो ये फ़र्स्ट टाइम खा लिए, अभी देखते हैं कब खाना आता है जनवरी में, क्योंकि इसमें पाव रहते हैं ना तो पाव ये मैदा रहता है तो थोड़ा हार्ड रहता है तो हम ज़्यादा नहीं बनाते हैं, साल में एक दो बार ही बनाते हैं ये। तो वो और मेरे बच्चों को है ना बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मुझे ना ये कड़क कड़क लग रहा था तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है और पानी डालने से क्या होता है ये और अच्छे से पक गया। उसके बाद सब्जी है ना वो पूरी इसमें छोंक दूँगी और डाल दूँगी। और ये देखिए पाव pav bhaji मसाला, इसमें ना pav bhaji मसाला जितना हो उतना मतलब अच्छा रहता है और बाकी कुछ चीज़ें डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती आपको। तो इस टाइप का है, सबके अलग अलग तरीके में इस टाइप की बनाती हूँ। लेकिन स्वाद तो सच्ची में वही आता है जो मतलब अपन मतलब जैसे चाहे वैसे। तो बच्चों ने तो इतना एंजॉय करके खाया, फिर डिंकी ने भी खाया और मुझे और एक पैकेट पाव का रात को मतलब इमरजेंसी में मंगाना पड़ा क्योंकि मैंने कहा सुबह बच्चे इतने मॉर्निंग में जाएँगे तो शॉप खुलती नहीं ना तो फिर एक्स्ट्रा ख़त्म हो गए थे। तो चार पैकेट उसके बाद और एक पैकेट ले आए मतलब हम लोगों को पाँच पैकेट पाव के लग गए थे। मैंने थोड़ा सा ही खाया क्योंकि कौन सी भी चीज़ों में ना मुझे आ, मतलब ये पाव वगैरह ये अच्छी मुझे रोटी सब्ज़ी ही अच्छी लगती है और खीर खीर भी नहीं पूड़ी अच्छी लगती है पूड़ी आलू की पराठे इस टाइप का अच्छा लगता है। लेकिन ये pav bhaji तो मेरी भी फेवरेट है लेकिन मुझे ना पाव के साथ ना अच्छी नहीं रोटी के साथ अच्छी लगती है। तो यहाँ पे मैं अब अब ये पक जाएगी और ये जो ऊपर दिख रहा है ना ये बटर का ये है बटर भी मैंने ऊपर से और और डालूँगी। इसमें जो स्वाद आता है ना वो बटर का ही आता है तो बस यही और फिर धनिया काट के फिर बच्चे वेट कर रहे थे और चावल वगैरह मैंने नहीं बनाया था तो यहाँ पे देखिए गार्निशिंग मैंने धनिया के साथ कर लिया है और ऊपर से या और पाव और बटर डाल दूँगी तो बहुत ही टेस्टी सच्ची में गाइस तो मैंने सच में अच्छा और कलर देखिए, अभी तो वीडियो में ऐसा कलर दिख रहा है, लेकिन जो ओरिजिनल कलर बीटरूट का जो कलर रहता है ना, उस टाइप का आया था। जैसे मतलब अपन खाते ना रास्ते रेस्टोरेंट में या फिर रास्ते पे जो रहते हैं उनसे खाते तो उस टाइप का ही आया था। और मैंने इसमें pav bhaji मसाला डाल दिया। फिर मैं बच्चों को पाव शेक दे रही थी ना, उसी में भी मैं pav bhaji मसाला डाल दिए थे। तो ये देखिए थाली ये डिंकी की थाली है, उसके साथ प्याज वगैरह। तो हम लोगों ने इस इस टाइप का इंजॉय करके खाए हैं। और यहाँ पे मैं और सिद्धार्थ जी के लिए मतलब एक एक आ रहे लेते जा रहे हैं। मतलब आज हमें ना एक साथ नहीं बैठे, जो जो आ रहा है वो गरम गरम करके मैं मैं जैसे <laughs> हलवाई बन गई थी और और सेब बन गई थी और सबको दे मतलब गरम गरम जैसे आ रहे थे वैसे जाके जाके दे रही थी। तो आज यही हमारा मेनू था और मतलब अच्छा लगता है कभी कभी देखो वही फैमिली में जाएँगे तो बाहर रेस्टोरेंट में जाएँगे तो उतने पैसे में मतलब उतना इतना नहीं खा सकते जितना अपन घर में ला के खा सकते हैं, इस टाइप का है। अब देखो जिनका मतलब ज़्यादा ही रिच फैमिली है तो वो तो डेली जा सकते हैं, लेकिन हम लोग जैसे नहीं जा सकते ना।
गाइस तो अभी मैं खा रही सबने खा लिया और मैं इसमें प्याज वगैरह तो आप भी आ जाइए। हम दोनों बैठे बैठे हैं मियाँ बीबी तो आप भी आ जाइए और बहुत टेस्टी बनी थी सच में बहुत मतलब फ़र्स्ट टाइम इस सीज़न में फ़र्स्ट टाइम बनाई है। और बच्चे बहुत दिनों से बोल रहे थे कि pav bhaji बनाओ तो सब सब्ज़ियाँ कल ले आए थे ये तो मैं जो मतलब इसको लगती है तो ये अच्छी लगी तो आप भी आ जाइए। मैं अब क्या बोला आपको, ये लीजिए आप खा लीजिए, आपके ऐसा लग रहा है मैंने खा लिया। तो ये देखिए ये भी दिखा रहे हैं, बुलाओ। हम्म। तो।